Hello friends, staff selection commission SSC की ओर से नया और इंपॉर्टेंट अपडेट आ गया है और यह जो अपडेट है वह declaration of final result of junior Hindi translator, junior translator and section senior Hindi translator examination 2020 को लेकर के है। तो इसमें जो एग्जाम हुआ था junior translator, junior Hindi translator and senior Hindi translator का एग्जाम 2020 वाला, उसका फाइनल रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिया गया है बोर्ड की ओर से। तो यह बहुत बड़ा अपडेट है, यह बहुत खुशी देने वाला भी अपडेट है। तो आइए इसके बारे में समझते हैं कि क्या है यह अपडेट पूरा। तो इसको सब देखते हैं यहाँ पर कि result of paper two of junior Hindi translator, junior translator and senior Hindi translator examination 2020 was declare on चौदह सात दो हज़ार इक्कीस, wherein एक हज़ार सत्तर candidates were shortlisted for document verification. तो इसका जो एग्जाम हुआ था उसका रिजल्ट को यहाँ पे जारी कर दिया गया था चौदह जुलाई 2021 को, जिसमें से एक हज़ार सत्तर कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो यहाँ पर क्या है, keeping in view the vacancy position category wise details of 182 candidates qualified for appointment to various post in different ministry department offices are as given below. तो यहाँ पे जो है vacancy position category wise details जो है एक सौ बेरासी कैंडिडेट्स क्वालिफाइड हुए हैं अपॉइंटमेंट के लिए, तो वह यहाँ पे दिया गया। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं S T, S C, O B C, E W S, U R total है यहाँ पर। साथ साथ में यहाँ पर O H, H H, B H, other P H D सब सारा कुछ दिया हुआ। तो वैकेंसी जो था वो चौदह सात बावन चौदह ninety five one eighty two, उसमें से कैंडिडेट्स जो भी हैं उसमें भी फुलफिल किया हुआ है यहाँ fourteen seven fifty two, fourteen ninety five, one eighty two total दिख रहा है। यहाँ पे आप लोग यहाँ पे इस प्रकार से देख सकते हैं। यहाँ पे O H category zero zero one O B C and zero three U R candidates, H H category zero one U R candidates इस प्रकार का दिया हुआ है। साथ साथ आप यहाँ पे तीन नंबर में देख सकते हैं allocation of post of department to the qualified candidates has been made of the basis of merit cum order of preference of post departments exercised by the candidates at the time of document verification. तो यहाँ पे जो दिया गया है वो क्वालिफाइड कैंडिडेट्स के लिए कह रहा है कि इसको merit cum order of preference, तो ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस के हिसाब से इसको बनाया जाएगा और उसके साथ साथ पोस्ट डिपार्टमेंट के हिसाब से भी कैंडिडेट्स को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के हिसाब से सेलेक्ट किया जाएगा। इसी प्रकार का यहाँ पे कह रहा है। इसके अलावा में जो यहाँ पे चौथा नंबर पर category wise breakup to the candidate selected for the post of junior Hindi translator and junior translator along with a marks obtained and date of birth of the last selected candidates are given below. तो यहाँ पे जो है सिलेक्ट जो भी स्टूडेंट्स हुए हैं जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर और जूनियर ट्रांसलेटर के लिए और जितने भी मार्क्स प्राप्त किए हैं उसको डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से यहाँ पर दिया गया है, उसका डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ पर दिया गया। In case where candidates are selected against horizontal category जिसमें O H, H H and V H marks and date of such last dates candidates are reflected against their respective horizontal category. तो इसमें जो है हॉरिजॉन्टल कैटेगरी का भी इसी प्रकार का ये किया गया है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पर है, यहाँ पे डिपार्टमेंट कोड दिया A one, A one, A one करके है, एक category zero one six eight nine किया हुआ, फिर वैकेंसी है चार मतलब four three twenty one one twenty, तो इसको फिल किया गया है four three twenty one zero twenty के हिसाब से टोटल इस प्रकार से है। और पेपर टू में इनके जो मार्क्स हैं वो भी इस प्रकार सेलेक्ट किया गया है। पेपर वन में जनरल हिंदी है, इसमें भी ninety three point seven five, eighty two point five zero, ninety five zero zero, ninety six two five इस प्रकार के यहाँ पे मार्क्स दिया गया। और उनके जो डेट ऑफ बर्थ दिए हैं वो भी आप देख सकते हैं कि तीन सितंबर नाइनटीन नाइन्टी थ्री। उसके बाद यहाँ पर भी date of birth, date of birth यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। इसके अलावा मैं आप यहाँ पर जो है कैटेगरी नंबर यहाँ पे सारा कुछ दिया गया है, इसमें आप लोग बिल्कुल अच्छे से देख सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ पे साथ ही साथ दिया गया है और यहाँ पर सारी चीज़ यहीं पे दिया हुआ है। डी वन डी टू करते हुए डी नाइनटीन डी नाइन तक आया। देखिए यहाँ पे सारा कुछ इस प्रकार से है। एलोकेटेड अगेंस्ट हॉरिजॉन्टल, ये तो हॉरिजॉन्टल वैकेंसी के लिए है। कैंडिडेट सिलेक्टेड अगर horizontal vacancy are shown in their respective vertical category as well as. तो यहाँ पे जो भी हॉरिजॉन्टल वैकेंसी यहाँ पे जो दिख रहा है वह उसी प्रकार के वर्टिकल कैटेगरीज में भी दिखाई देगा, ये भी कहा रहा है। साथ साथ रो टू में नोट टू में row corresponding of the post and category with nil reported vacancy have not been included the table. जो भी यहाँ पे इंक्लूड किया हुआ नहीं जाएगा उसके लिए यहाँ पे नील लिख दिया जाएगा, इस प्रकार से है। यहाँ पे है details of departments code for which allocation has been made are as under. देखिए यहाँ पे जो है डिपार्टमेंट था वो भी है A one B one D one D two D three करके है। यहाँ पे नेम ऑफ डिपार्टमेंट में राज्यसभा विभाग है, एम ओ रेलवे है, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, इस प्रकार के यहाँ पे पोस्ट ने भी आप लोगों को पता होगा ही, यहाँ पे दिया भी गया है। साथ ही साथ यहाँ पे सारा कुछ दिया गया है। इसके अलावा मैं आप यहाँ देख सकते हैं कि resolution of tie cases in case where more than one candidate have secured the equal aggregate marks in paper one plus paper two, tie has been resolved by applying the following methods one after another in the given order. तो जो भी कैंडिडेट्स जिन कोई भी पोस्ट के लिए दो या दो से अधिक हो जाएंगे कैंडिडेट्स, तो उसके लिए जो है एग्रीगेट मार्क्स देखा जाएगा पेपर वन और पेपर टू में, उसी के हिसाब से फिर उनको सिलेक्ट किया जाएगा। और अगर ऐसा भी हो जाता, टाई हो जाता फिर भी, तो यहाँ पे ये जो फॉर्मूला दिया गया है इसी हिसाब से यह किया जाएगा। तो total marks in paper two, तो जो टोटल मार्क्स है पेपर टू में उसको देखा जाएगा। उसके बाद में mark in part one और पेपर वन यानी that is general Hindi, तो जनरल हिंदी में जितने भी मार्क्स लाए हैं उसको फिर देखा जाएगा। उसके अलावा में डेट ऑफ बर्थ को भी देखा जाएगा और जो भी बड़ा रहेगा यानी कि ओल्ड, ओल्डर कैंडिडेट्स पहले से आया, तो जो भी बड़ा कैंडिडेट्स रहेगा उसको फिर वहाँ पे प्रेफरेंस किया जाएगा। साथ साथ alphabetical order of the name of candidates, इसके बाद में जिसका जो लेटर से शुरू होता है उस नाम वाला उस अल्फ़ाबेट से ही उस कैंडिडेट्स को सिलेक्ट किया जाएगा, उसको प्रेफरेंस दिया जाएगा। ये भी यहाँ पे कह रहा है, आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं। इसके अलावा मैं आप यहाँ देख सकते हैं सेवन नंबर में any discrepancy with respect to the selection non selection allocations of post under department A T C may brought to the notice of the commission commission with a period of one month. तो यहाँ पे जो भी दिया गया है उसको एक महीना के अंदर में आप लोगों को लाना है, जो भी नोटिस दिया जाएगा, चाहे एलोकेशंस के बारे में वो सब आपको लाना है। Any such representation received after one month will not be entertained by the commission. तो एक महीना के बाद में अगर जो भी आएंगे तो उसको फिर यहाँ पे कोई एंट्री नहीं मिलेगा, ये भी कहा गया। साथ साथ if a candidate is finally selected and does not receive any communication from the commission और the concerned user department with a period of 1 year after declaration of final result, he she must bring this to the notice of the user departmental immediately thereafter. यहाँ पे यह भी कह रहा है कि किसी भी कैंडिडेट्स को अगर बोर्ड की ओर से कम्युनिकेशन के रूप में कुछ नहीं मिलता है तो वे लोग एक साल के बाद तक अगर नहीं मिलता है तो वे लोग बाद में फिर नोटिस को ला सकते हैं यहाँ पे डिपार्टमेंट में, ये भी यहाँ पे कहा गया। साथ ही साथ यहाँ पे देख रहा है कि marks of the qualified and non qualified candidates will be uploaded on the website on the commission on 9 November 2021. This facility will be available from 9/11/2021 to 30/11/2021. Candidates may check their individual marks. तो यहाँ पे है जो भी कैंडिडेट्स पास किए हैं और जो भी नहीं किए हैं, यानी कि क्वालिफाइड नॉन क्वालिफाइड है, उनको उनका जो मार्क्स है वह अपलोड कर दिया गया है, वह है नौ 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 नवंबर को। और साथ ही साथ में इसका जो अवेलेबल होगा वह है 9 नवंबर से लेकर के 30 नवंबर 2021 तक को यहाँ पे रहेगा यह फैसिलिटी। आप लोग यहाँ पे अपना इंडिविजुअल मार्क्स चेक कर सकते हैं। उसके लिए आप by using their registration number and register password and click on result marks tab on the candidate dashboard. तो वहाँ पे आपको रजिस्टर्ड पासवर्ड और रजिस्ट्रेशन नंबर के हिसाब से यहाँ रिजल्ट एंड मार्क्स टैब में जा करके मिल जाएगा। यहाँ पे अंडर सेक्रेटरी 29/10/2021 यानी कि 29 अक्टूबर 2021 का यह नोटिस है। तो यह बहुत बड़ी अपडेट, खुशी की बात है कि यहाँ पे है फाइनल सेलेक्ट कर लिया गया है स्टूडेंट्स को। जितने भी स्टूडेंट्स पास हो गए हैं वे लोग अभी अपना सारा डॉक्यूमेंट्स को अच्छा से रख लें ताकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में उसको कोई दिक्कत नहीं हो। तो यह बहुत बड़ी नोटिस है एसएससी की ओर से। Declaration of final result of junior Hindi translator, junior translator and senior Hindi translator examination 2020 का है।